नमस्कार रियल डिबेट साथे हूं प्रमीन रियल डिबेट मां वधुएक रियल इशू पर आजे चर्चा आने एम मुद्दोर्शे के भारतीयों केम भारतनी नागरिक्ता छोड़ी रेया शे आपड़े जिने मत आपीने संसद बनाविये शिये ये संसद मां वेसी ने सवालों करे और ये सवाल ना जवाब मां जे वाद सामे आवे आजे एनी चर्चा करवी शे संसद मां एक सवाल ना जवाब मां सामे आविऊ के छेला त्रौन वर्ष मां 3.42 लोकोए भारतनी नागरिक्ता छोड़ी अमेरिका पहली पसंद छे 2019, 2021 आ त्रौन वर्ष नी वाद छे अने 2021 मां भारतनी नागरिक्ता छोड़वा नीजे संखिया शेते मां नोन पात्र वधारो थेवो शेतेना कारणों नी आजी चर्चा गरीशू किमकि आम मुद्दो हैडलाइन तो बनेशे पान आम मुद्दा विशे एटली उन्दान पूर्वक चर्चा थती न थी त्राण वर्षमा आयो इतो कई स्थितिमों मिमान थेव अथवा तो अपर्चूनिटीजनी द्रस्टिये तक नी द्रस्टिये अभ्यास नी द्रस्टिये कई बाबत मा भारत्यों अलक देश मा जहिने वर्षे चे त्यानी नागरिक्ता मेड़वे शे त्यनी चर्चा तो आजे शिद्धी बाद करीशों कि भारतियों भारत नी नागरीक ता केम छोड़े छे त्राण वर्ष माजी आकड़ो श्याम तो सुपर रीच पीपल गना बदा गया ते इस शोडी ने ते पन हेडलाइन बनी अती तेना पर आपने चर्चा पन करिया उनार समय मां चर्चा जोड़ाएगे आशिव विश्लेशक तरीके टुक समय मांच एमबेसेड़े डोक्तर केतन बाई शुकला पन आपनी साथे जोड़ाशे पहला तो बनेनू स्वागत छे केतन बाई पन हमना थोड़ी बार मां जोड़ाशे व्यास साहिब आप्तित शर्वाद करिये जे लोग बदू भारती ओजे शे तेमना पासपोर्ट ने परत करियो शे जे विगत ओर शे 2021 मां आ संख्या नोन पात्र वदी शे साउथी मोटो मुद्धो ए शे अ समग्र स्थिती ने आप कई रीते जोई रिया आचो तेनी पाचर ना कारणों शूं होई शक्या जुदा जुदा का साई ठता अपना भारती ओ लोखो नो प्रश्ण बे अखत समस्ग्र देशनों ध्यानाकर्ष्ण करी चुपियो शे पेलो समय होतो ओग्णिसो साइठ अने ओग्णिसो सित्तेर नो दाय को जाने आई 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 टी आई आई अस्सी के देशनी सारामा सारी कोलेजों मां बणे अपना युवानों ग्राजुएशन परची अमेरिकानी राह पकड़ता अपने त्या जे सवलतों हती एना करता रिसार्च अने उच्छ अभ्यास मांटे नी सवलतों त्यानी युनिवर्सिटियों मां खुप सारी हती अने थ्यार पच्छीनों बविश ए नौकरी मिढवा म सारी अने मनोवान चित मढ़ी जती ती प्लूज नहीं पड़ बविश्य मां अगलवा दौना चंसिस पड़ सारा रहता है आ बढ़ेल गड़ेल इवानों जिया देश मां थे आए आए ट मां ए ग्रेजुएट तयार करवा हुआ परविण भाई तो ये जम्माने मां इतले साड़ा त्रण करोड रुपिया नहीं खर्चवा हुआ तो सरकार में क्यारे आपड़े त्रण करोड ने इनी वात करी शात्यार को अधर ये आवत हुश्कते तो ये विदेश मां जाए तो जे अननी पास रोकन करता हुआ जाए गोलो जाए औने गोफने जाए ये रोकने जाए अने ये मने जे ज्ञान संचित करिऊचे जे वेल्यो एडिशन थाइचे हमना मा ते विदेश ना काम मा आगे आजे जे वो फोर्चन फाइवन्रेड कंप्नियों मा वे डजन करता हुआ धारे सी यो भारती ये मोलना है तो ये मने मोटा भाग ना जुदी-जुदी आ बेडियों के इतले आप परिस्तिती में आपने नाम आप ब्रेइन ब्रेइन ग्रें एमने यह तकनोती भार जेतना था अपने अकर्शक रिसर्च और्ने डेवल्प्नेंट ने क्या अकर्शक नौकरी नी तको नोती पुरी पाडिशकता माटे ये लोको अमेरिकान रष्टो पकड़ता जा। आजे यूग ने, जो कहा, तेरे पर ये ब्रेंगें तो चालू छे हमां कहीं, वह चर्चा की नहीं थी, अजाज प्रमाण मां ओची थे ये शे, पर शित्तर पुरो थाय अपने, ये पच्छीन आजे वर्सों छे, ये लगबग छिल्ला पचास वरस, ये छिल ये चे रन करोड पहला आता, पच्छी पांच करोड थाया, अवे दस करोड कहाची। ये आपी, अँने पाच्छो त्या अमुक, मिनिमाम दोक्रियो भी करवानी शरते, अमेरिकानी अर्थ्यवस्त्यामा पोते प्रदान करशे, ये वाद स्विकारी ने, ये ने त्या जव करोड अपाईची। तो आँ विजो मुद्दों छे, कि 10 करोड मानस लही में जाया ही थी, अन्ने 4 लाग दया हुए, तो 4 लाग गुणया 10, ये चालीस लाग करोड आ देशमा थी दया, अपने 13 करोड थी 10 करोड ने र्याज़ पक्रियने ने, 10 परी नक्ये 20 लाग करोड है ये पईसा, अमेरिकानी अर्थ्य वस्ताना लाभार्थ ये वप्रवना, अमेरिकामा जे नौकरियों शुद्नारों अर्चे ये ना लाभार्थ ये वप्रवना, अने अपड़े आमदानी 8 नी खर्चा रुपईया नतिजा ना पूछो या, नतिजा ठंठं गोपाल, अपने नुकरी आपी शकता, नुकरी आपी शकता, तो परिस्तिती आभी थाया, अवे आउग केम थाया चेतर में को, तो रोटी, कपडा और मका लेत्रार पाया नीजरू गयाच, पढ़ा आधी अपने द्यामना यूग मजिवे चे, अने लाइपस्टेन डिसिजेजनों पढ यूग से, येटले मागा महत प्रमाणे अवेली जे बेजिक निर्स से, यहमां त्रा हूं उमेरिश, एक से, शिक्षणी सारी व्यवस्ता, बीजी से, आणों के माटे नी सवलतो, और त्रीजी से, अमें सुपे थी तमें जे पैसा कमावे वाकरी शको, और को जवले अक्व करी शको, धर जोईतू है तो घर मणी जाए तमें जे जोईतू होए ते तमें आराम थी बेढ़ी शको, और तमें कोई काम वगर ना घराद न करे, जहां काईदा अनुशाशन चाले, प्रेसिडेंट आप अमेरिका पन तमें घर पर राजी नो था होए, तमें विजा पार् अमेरिका जवानु जो अहियां सलामत हो जीवन, थोड़ा अड़ो रटलो खईने जो वतन मारेवानु मलतू होए, तो मानसो परदेश सु करवा जाए, आपने विदेश जोवेने फेशन नानिये से, और में विदेश मा वस्ता अपड़ा भाहियों ने जोए आशाए, या स हख़त मैनत करवी पड़े से, अब कहीं, डोलर जाड उपर उपता ना थी, या माइनस 20 दिग्री, 25 दिग्री मा, 40 माइल, 7 माइल, NC माइल, सवार मा तमारे गाड़ी जाते ड्राइव करिने जवानु कांके ड्राइवर नी लज़री तमने पोशाती ना थी, आँगणा मा ब यह बद्दो जाते साफ करवो पड़े, आँ पांच दिवस चाले, छट्थो दिवस वाई कपणा धो आँगा, अने नानी मोटी घर नी त्या पची तमे अहीनी माफक जम पूरुषो राजाशाई भोगवे से, यहने आउकास ना थी होता, यहां दणी दणी आनी बहें काम करता हो चेने, काम करें तो त्या रही शेके, एकले अम दो सहियरो श्रम करवो पड़े, पड़े, अने पची जिये बदावे, आपने दाल बनार जो तो आपने तुके गरमा गरम दाल जो यह, तिया है गरमा गरम तो माला एक तम, पड़ अथवाडियानी साथे बनार इने प्रिज्मा मुखेल, यह एन काड़ी रही पर माइट रही नाकोई, एकले आप त्या जाय से लो कोई तक्लिफ एटी ने जाय से, कहेंगे, अमने शौक नाथी, कहीं थी तिया जाय से, तिया कोई लाल जाजम नाथी पात्रियम नामाट, इस लोट उट विट लोट अवाड पर जाय से, एकले आपने अंतरमन माँ डोकियो करवा जेवुचे, क्या जाय से के मुए, शना माट जाय से, तो आप पांच करणों मारा मत्रमाल छे, एक तो सारी नाकरी मले से, जो बनेला गनेला वरतो, सलामती मले से, खावाप्यों नी कोई तंगी रथी, बुनिया नी 24 चका GDP पेदा करती, अर्थे वहस्ता में वह भागिदार से, आने जे प्रमाने परिश्रम करे, ये प्रमाने नाने नानू ने मोटा ने मोटा ने मोटा मली रेचे, त्या खोटा नियमों ने जाना नति, तमारे एक रितन भर्यू, अटले बधू, जे इंकम टेक्स ने ये एक तो मानसिक्त अब दल भी पड़े आपने, ये राखवावे तो, विजु आपने या बुरोक्रसी, जे अपने एक कपड़ों पर इस्त्री ग्रास, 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 ग्रास करिये, तो ये नहीं गडियों पड़ी जाया, बाबबर इस्त्री नी धान पलो, पेंटना ये इस्त्री कर्याली जे दार से ना उपन लिंबू गशोत कपाई, ये मा बुरोक्रसी ना मगजमा पन भार पड़ी गेशा, के अमुक अमुक दोक्रियों मा तो आपने घरे पैसा खावाज कमावाग वाईशे, गड़ी वक्ते बैंकना कर्मा चाडियों आस्ती, ग्रान मर ये रोज तरसी ने सुधार हुए शे, तो पड़, ये टलो सडल नक फोगाथ, ये टिवाई किया चे, कि आपने तो आपने तो आपनो कलेक करवान, मने कधिकरी कोई ने कहता था, ये बार पासे आने रिपोर्ट करे लो, औने ते साब जूदिया मोस्क अचाए, सनधी सिव कि मेरे वहाँ तो इस नेम प्लेट के पचास लाख देने को लोग तैयारे, पचास लाख से उपर उसके खाली ये नेम प्लेट लिक लगिये ना, उसके मिलते हैं, इतले, मैं मानता हो कि सनधी सिवाओ, एकदम रातो रात ये अमनों रदे परिवर्तन थशे, तो ये आपने जानी जोईने बगड़ा दी दीछ, और हवे एमने समझन आवी गई छे, कि आ नेता बाबु राज कहरी ते चलावाई, तो मानताली ये जाया, चौपणी लखी तैयारे, तो पचास लाज पेला लखी बड़ा, आजे मानताली 100% साच आज, आउँच प्रेडिक्शन, एक व आट, बहेवड, आएंड बहेवड, आजे ट्रीटर लखी लाज बाइक प्रेडेवी, अपने चर्चा करिये तो पड, जा सुदी जे करता घरताचे, एमनों महीलों न जागे, आञे, आजे जे लोखाने, आजे लोखा बहेवाई, तो आजे बाइस, बहेवाई़। आपले मने लागे चे कि का घटना मा वधू वधू वेवधि दन्ती जोई शो आजे ए घटना मा वधू परीबढ उमेर आयू उवधू अब यह परीबढ छे जे भाषावाद कोम वाद जाती वाद पची जाद जातना भगवादों ने लेडे तर्टी चर्चाओ अब दन्या सब्सक्राइब करें देश में हावे सलामती बाबत में पर लोगों चिंतित बन्वा माने हैं जो उन लागे से अन्हें आएम शूर गवर्मेंट मस्तों वरीड अभाउड हो सरकार ने पर नहीं चिंता अशेश कांके मैं अजू सुदी अमरा अमना थी तो कोई अपने नेता हो कोई आभीति तीका करता नती स्रामने वोल्टा नू सरकारे तो काईदों करें चे कोई आउँ वट्सेप मीडिया पर के बीजे कर्शेस साइबर स्वागों तो एना उकर काईदेशन नी कारेवा ही करवान आउश पर अत्यारे जे चाले चलनी सिक्को बजयार मा चाले चे य अपने बाकी दीवादी सवलतों आपने कोई दंफासमारी से के ओको सुन थे एकले जहां हमने मुक्तमने काम करवा ने काम सवाईनी कोई जंजट आपने नह सकतावे तो आए पोते अवतों पोताना पैसा ये जाए जाईए केतनबाए एक तो पांच परीबढने नियाथ चरचा करी पर बारचीव माठी अमेरीकन नाघदिकता पहली पसंदगी केम छे किम आख डाऊम आहमेरीका टोप पर शे किम किकि सवा तुर तुराहे तो ये केम कितन हट ऐच तो चाले जोच हम दिवानी किससा, राचे oh प्रिटन आत्रणे देश मां एक लाक साइट ज्यार करता बदू भारतियों नागरिकता लिधी यह विदेश मंत्रा लेका है सरकारी आकडाओ कहें आवनार समय मां शुआ तरांतर वद्षे वह आप मानो शो कितन बे आपना तरफ थी अन्यूट करशो तो आपने सामदी शाकिए को भी अन्यूट करशो तो हमें आपने सामदी शाकिए को भी अन्यूट करशो तो हमें आपने सामदी शाकिए को भी अन्यूट करशो तो हमें आपने सामाजिक परिस्तिती बहुत सारी हो है तिया आगर ल कुषान, स्किथियान, ग्रीक, तुर्क, अरभ, पर्सियान, ये बजाए इंडिया माँ वे, मेडियावल टाइम सुधी, ये आएक चे आखो ग्लोमबल फिनोमेना जे, अजारवर वर सोधी चालता है, अपने साथी जुनुपोर्ट लोथल जे अडब पानो जे, चार कारण के साथी प्रहलो माईगरेसन जे थायो तुष, इगरी बिनी जे थायो तुष, पंजादना फार्मरो, गुज्रातना कीन यागाया, फीजी, सुवान बजी, कीरावभ, ले वें भी आमागया, जेकन्द माईगरेसन जे सहलु दैहू, जेट वर बिकॉस एला जालाः अब ये डीटेल मां समझायू, कि IIT, IIM 70s, 80s, 90s हुदी, दाकर हमारी मीडिकल कोरिज मादी पचास टका लोगों, मेलिका बिटन बदे गया, माइक्रोबारी पचास टका गया, लो, सित्यर जी आसी मां को जी पुझासमा एक जैनार भिनेकताज याद असे, कि एक कायग छाप आपने है अपने हैं आपने हैं इनी आपने फिगर किया एक पुटल 1.7 million लोको परेंट कंट्री मा रहे चे, अन्य हमाधी 8-800 लोको एक जी चाला 5-0 पर शमैंने सिटिसन जी फुझाए इडिटी, रोजना 390 लोको सिटिसन जीप छोड़ेचे, एक पैली बस्तु। लाहका पाली आइनेट इंकम नोज प्रोब्लेम नदी है, ये सिवाई जुए तो आना काला नो, तो अमेरिका केम जाएजे, तो जे लेटे सवर आयो होगा है अबना, इंडिया बाटे करे तो, तो 20 तका लोगो अमेरिका जवा मागेजे, 40 तका लोगो अच्टेट के लोगो अच्ट जवाज़या है। अबना, जा जवाज़ बाटे केम जवागो जवाज़या होगा है। अबने कम जवाज़या है, तो पर अजन्दे आपके लोगो अगेजिए, स्वाज़या है। आप graphism. टो अमेरिका उन्हे नि 음ा अविक्रद ने पहना, पॉरि इंधot क्या लोग Commissioner, मान अम्रद रहो है. आपैने यह स्वाल में अश्चान प्राइदे श्चान। इक तरिम अबंचान कि मात रहिएू है। सा treaty के पूच फेक्टर हैंने पूल फेक्टरकर हाचmen, फेक्टर है फूल फेक्टर है पॉस्ट एकट क्लिक एक नमी एक भी जथानो निव पर्फान। में लोग पोपुलिसान, बहुत सारूजी कराई आप नाचे लिगे लिगे अपर्चूनीटीटी तर्फ संचेयर के रहे तो नहीं को बहुत बागना बिज़ेस के नमना छुपता है नहीं दोक्रिट नगेशनीर करने बिज़ेस बागना चाहा हूथा सब्सक्राइब कारोगाल। इसकि वाई हेल्सकेर, वोवी दिए हो पची जे हाई नेट इंपम जे एमा लोकों नूच पानू असंचा बद्ती गई इपले के प्रॉपर इंपरस्ट्रक्ट्र फेल्सकेर, बेकर स्टांडर वुपक्टेश्टर आपने जे दाज विजी चाख लातरी के जो है के 1967 अपने ए गुषिषिए वाजम लग माजू राकतरत्यागिक इस लगीन दोर्टयो शoveररणी में नरिला स्पेकर आशीघना करशिक नदा आज्यां खिर टाहिं सिर्थ दोर्ट ये लोकों लाज्योती ओन और्लगीन उपड़ कि क्यों एध्यू और बीड़ा्य का सिते हैं जाने चंद्रासिकर ने पर नोबल प्राइस बहुते हमां लखे जोग पांच फिल्ड मा यहने गंबेट के फिल्ड मा जिसी वी रामना पत्वी जाता है तो एक जिए टाक के वा है औने साथी अगत्यानी वस्तू चाहे है जिए गवानर्स, फेड़ा मौ स्पीच, लॉए पुर्ब़ जाककर चेह है अने साथी चलू, kulvector, tax अपुछ, tax अप्ड डाइस स्थ्रुजज़, जो भाहे है यह खार यह जो पुछासमा साथ वरस्पजी को ताकर चीक उस्टा सथ जिरो इनरेटंस, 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 टैक्स है तो जे tax structure होगे चेह है तो आपी जह जो एक्यासी उसकार तो पजेने टैक्स ना परो पड़े इतले जे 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 इंडिया माँ छे नहीं आज ये आपला फेक्टर जे एननी दे आपने जो ही है 2004-2002 सुधी माँ रिवर्स माइग्रेशन पन तरह हुदू तो यहनू कारण सु हतू यह मैं विवर्स माया थीचा थे हैं मैं सुधी मारा फेक्टर काम मुझे एक्रते ऑन्-धू करते डिवर्स में जे लग्रीच का है अब आए यहासे सो सीच को करें आपनाया थी जे विवाए जर्ता स्मयं थापनी लश्य फ्या एजिंट्वर्च dickev वीनुर्स खेंए जने गयाूं फिर विद्योंटयों्स फडिया वहाद असी थी नीवनी वच्चे वर्या करिये जरे ऑस्टेलिया में 116 कंट्रिमाटे विशात नाले ओपड़े अमेरिका 185 कंट्रिमाटे नाले ओपड़े इसले मुट्टा बागना जी बीदिसमेन होए एमने माते आये बुव अगत्य नी वस्तूचे कि तम्हें ट्रावेल करी तो को ये खाली ट्रावेल एक जए ना देख हो तो ये पिछे के अमेरिका मा मैनत करो अपर तम्हें जेकी मैनत करो एक तम्हें पहिसा मड़े है तो पु ऑजिर्टे इसले माते खुबच अक्याद आधर नहीं जे वेक्षा करो के माते आम आधी जे युए एचे सिंगापूर शे दूब़ एच अने यूके केनडा आप पांच कंट्री पहला पांच मावेजे कि ज्यां लोग को सची वजार है लेते इस सर्वे पूर्चु भले मार्टा आने ग्रीस तो त्यांति युरोकेन उनियन मा तमने विसा माले रखन बज़े जी सको त्यां आजे टेक्स ट्रक्चर जे तमने ट्रावेलिंगी सुर्विदा जे पर सौथी अक्टनू फेक्टर जे सर्व बुनां कांचे नमास रहे थे पाइसा तमने नौकरी मड़े तमने मेनद करो एक नमाने पाइसा मड़े अच्यार अमेरिका माँ 20 टोनर पर अवर पर फट्रक वरकर नित मड़ता दस लाग जोग खाली जे इतले जे खाली एकट फेक्टर न थी अमा गणा फेक्टर जे अने रिवर्स माइग्रेशन थाई सक आमा एक वाट्साप पर घनिवार जोगा मड़ा जे एक नवी फिगर आई जे के पर इंडिया मा दे जाट रिसमा यसी टका मिल्योनर नी घ्रोज थासे जरे अमेरिका अने बिटान अने इटाली माँ 10 टका थासे तो आहां एक अगच्चनी वस्तू है जे मिल्योनर थासे आ अने लिदे लोकों ने जे केवा है कि माइगरेसर मा इज़न प्रेसर वजारे वधियस है अचला वासे आपने ग्लोबल फिगर जोए तरश्या मा थी पंदर हजार चाहिना मा थी दस हजार इंडिया मा थी आट हजार अग्कंग मा तरश्या ने यूक्रेण ना बेताली स्ट बना जे अमेरिका मा थे चाहिना है जे जल्ला तरण बरस मा एक करोण नी साइनिंग अमाउंट आपी अना कितला ना ने टेक्नोजी ने बद्धी जे टेक्नोजी फिलच है तो बद्धा मुटा बगना ने पाचा बोलाया आपने ते एक मुटा मुटा प्रोबलेम है चे कि जे पाचा हो है ति पाचा आगा पची मानस एक तो पहला तो जे जे जैना अबे के हूँ कि ब्रोक्रेटिक एमा स्ट्रक्चर माटवी जाए पजी कई पड़या ने खोल हुआ है तो आपने अमा अमुक वस्तुवोग चींज नहीं करिया जल्दी तो दिस अनदर थार्ड ब माइग्रेशन एंड डिस अगेंड अब ब्रेन ब्रेन एच सवथी मोटीवाद कई गेतन भाई एक जे ब्रेक नों समय थे तम्हें कहिए उन्हें के गणा बता कानों चे माइग्रेशन ना अन्ने इंडेर चर्चा करवी जरूरी पन छे दरेक कानों नी व्यासाइबे पन ए देन नागरिकता केम चोड़ी आशे त्राण पॉंट ब्रेक पहला ब्रेक पहला ब्याद साहिब अने केतन भैश्चुकला है जे परिबरो गना भ्या एप परिबरो ने थोड़ा आगर वधार ये दिनेश बैवोरा अपनी साथे जे दिनेश जी व्यास जी ने और शुकला ने जो बात की और UN का जो वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट है 2022 का उसके अनुसार अगर माइग्रेशन की बात देखे तो भारतिय मूल के जो माइग्रेट से माइग्रेट से उसकी संख्या एक करोड असी लाक के आसपास है जो दुनिया में सबसे ज्यादा है मतलब एवरेट निकाले तो हर साल डेल लाग से ज़्यादा भारतिय विदेश में स्थाई होते हैं और भारत की नागरिक्ता छोड़ते हैं तो इसके पीछे का रिजन या कारण आप क्या मानते हैं जी व्यासी को केतन भाईर आप सबको मेरा नमस्कार माइग्रेशन रिपोर्ट जिसकी चर्चा आपने किया है तरसल माइग्रेशन देखा जाए तो इस पृत्वी के ऊपर आज की कोई नई घटना नहीं है जब से पृत्वी बसी है मानव ने माईग्रेशन किया है अगर आप 5-6-8-7 साल पहले देखो तो पूरी दुनिया में जो माईग्रेशन है आउट अफरीका का माईग्रेशन है जो डी एन अफ टियूरी है उसके बद तरह तरह की थेोरी आती ही लेकिन migration कहां होता है migration वहां होता है जहां पर संसाधन होते हैं जहां पर आफसर होते हैं पॉस्ट्रोटी होते हैं दो चीजे बहुत ज़रूरी अगर इसको modern context में देखें आज के context में जो आप जो report आई है तो एक बात बड़ी clear है कि भारत से बाहर जाने वारे लोगों की संख्या है वो काफी ज्यादा है चाइना के लोग भी काफी है मैं आपको पहले बता दू चाइना के लोग कम नहीं है आला कि दो करोड के करीब भारती एक कहा जाता कि बाहर है लेकिन actual संख्या उससे काफी ज्यादा है वो सकता तीन करोड के आसपस भारती जो बाहर रहते हैं खेर बाहर जाते क्यों है अगर आज के context में देखो व्यास्ची ने एक बात की थी कि 60 से जब आईटी आई थी अरली 50 स कह सकते हो और अरली 60 स कह सकते हैं जहां से आईटी की पैदाश निकलने शुरूर की थी भारत में उन लोगों के लिए अवसर नहीं वो पाए अवसर नहीं आपाए तो फिर अवसर उन्हें बाहर खोजने शुरूर किये एक सम्मान की परस्थिती भी होती है कि इंडिया में जो टैलेंट है जो पोटेंशल है जिनके पास कपैस्टीज हैं क्यापिबिल्टीज हैं उनके लिए अवसर भी नहीं है संबान भी नहीं है स्थान भी नहीं है तो कहीं न कहीं तो इनसान अपने लिए रोजी रोटी ढूंडेगा फिर वो विदेश का रुख करते हैं अगर अब 3,92,000 भार्फियों ने 3 साल में बाहर की अपना क्या कहते है कि पास्पोर्ट ले लिया तो मुझे कोई हैरानी वाली बात नहीं है दरसल जैसे मैंने पहले कहा कि संसादर कहां पर ज्यादा है अवसर कहां पर ज्यादा है अमेरिका को हमेशा melting pot of culture कहा जाता है वहां की जो एक संस्कृती है वो research based भी है education based भी है हमेशा से वहां पर education को बढ़ावा मिलने के कारण और कोई भी उसमें गतिरोद नहीं है interference नहीं है ना political ना social जिसके कारण लोगों को वहां काम करने का मौका मिलता है साथ में अगर वो परिश्रम करते हैं मेनत करते हैं तो उसका उनका फल भी मिलता है promotions भी मिलती है सबसे बड़ी बात है कि acknowledgement और recognition मिलता है हारत में क्या होता है कि जो administrative jobs नहीं जब आप उनमें जाते हैं इवन अगर आप police में constable बन जाते हैं या फिर कोई clerk बन जाते हैं तो आपकी power unlimited हो जाती है बाकी मैं जो और इंडिया officer है उनकी दो बात ही नहीं करूंगा वो तो राजा बन जाते हैं लेकि समस्या है पहरा होती कि इंडिया में जब PhD जैसे लोग clerk की post के लिए apply करते हैं तो ये डेश के लिए लजजा जनक किस्थी है आप सोचे अगर इसको दो तीन भागों में समस्या को बाट के देखे तो भारस से कौन लोग बाहर जा रहे हैं नमबर वन जो highly educated हैं वो जाते हैं highly educated वे कौन है जो stem class है stem class क्या है स्टी एम जो science के graduates हैं technology के graduates हैं engineering के graduates हैं और mathematics के graduates हैं इसके अलबा जो medicine वाले उसके तो है science में वो भी आ जाता है stem जो कहा जाता line है हाला कि इंडिया में शुरुआत में आपके कई दशक पहले थोड़ी बहुत उसकी इज़त थी और Indian Institute of Science आई थी उनको assimilate करती थी लेकिन ये stem से निकलने वेले जितना भी talent है वो सब 70-80% बाहर चला जाता है क्योंकि वहां उनको M-TEC करने को मौका मिलता है या post graduation और PhD की सूधाय मिलती है एक class के ये लोग है कि जो इंडिया की cream है अगर आप उनको मेहनत से IIT, IASC में या बाकी technology institutes के अंदर आप पैरा करते हो और उसमें से 70-80% फिर बाहर चले जाते है तो फिर वो वापिस नहीं आते है वहां से उनकी इच्छा रहती है वो बाहर करें क्योंकि वहां पे उनके परिश्रम का फ़ल मिलता है दूसरी class कोंसी जो बाहर जाते है जो semi skilled है या बिलकुल unskilled है अब unskilled का जमाना खत्म होगा गल्फ में जाने का तो जो semi skilled है उनके लिए बहुत opportunities है तो उनके लिए छोटे काम है वो जो आपके कतर में जाएंगे साओधी में जाएंगे UAE में जाएंगे UAE के अंदर भारत के 35 लाक नागरी का आप सोचिए 35 लाक जो भाब जाके काम करते है रोजी रोटी की तराश्वे अब ये दो में कैटेगरी है एक तीसरी में कैटेगरी कों सी है यानि की टैलेंट हमारे आपके चला गया जो unskilled या skilled मजदूर थे वो भी चले गए अब उसके बाद एक कैटेगरी बच्टी जो फड़ी जेर है छोटी सी है वो है जिनके पास बहुत पैसे हैं अब मैं इन्हें डॉलर करोड़ पती नहीं कहूंगा मैंने डॉलर अरब पती कहूंगा अब ये हर साल बाहर चले जाते हैं कि इंडिया की वेल्स जो है बाहर जा रही है इस साल उमीद की जारी 2022 की रिप्योट के अंसर आठ हजार भारतिये जिन्हें हमें डॉलर अरब पती कहूंगा भारत छोड़ कर चले जाएंगे आदे जा चुके आदे और चले जाएंगे दूसरी बात पिछले करीपनी जो बेरे पास डेटा है पिछले साथ सालों में लगभग आठ सालों में करीपनी पचास जार के लगभग ये हाई नेटवर्ट इंडिविजुल्स भारत छोड़ चुके हैं क्यों भारत जो बाहर गए हैं दूसरी बात एजुकेशन और हेल्ट की सुधाएं उनके परिवार के लिए बहतर है साथ में एक बहुर चीज है जिसके बारे में हमारे अभी पैनलिस्तें भी चर्चा की विद्वान पैनलिस्तें वो ये था कि भारत का पास्पोर्ट अगर आप अपने हाथ में लेकें तो 87 रैंकिंग है और जहां पे हमें फ्री जाने की है वीजा और एरावल जी की पर्मिशन मिलती है वो छोटे-छोटे देश है आपने नाम भी निस्तुने होगे उनके लेकिन जितने मुखे कंट्री हैं वीजा चाहिए या उस्टेलिया न्यूजिलेंड है या हमको बिटेन जाना है तो और या अपना अमेर्का जाना है कैनड़ा जाना है तो सारा भारत लाइनों में लगा हुए आप देखे आपने कभी किसी जापानी को सिंगापुरियन को उस्ट्रेलियन को लाइनों में लगा देखा है आज जापान को मोर देन 190 कंट्री में वीजा उन एराइवल है वो कभी सोचते नहीं कि हमें वीजा की लाइन में जाना है आज ही आप सोचिए कि मुख्य समाचार है पिछले महीने भी मैंने इसमें रिपोर्टिंग की थी अपने चैनल पर कि भारत सरकार ने एउ के प्रतिनिदियों को बुलाया है एंबस्टरस को बुलाया है उनको पूछा कि आप शेंजन वीजा क्यों नहीं दे रहे है भारतियों को क्या कमी है उपके अंदर वो अटकाक के रखव है अब उसके क्या कारण होंगे मैं उसके नहीं जाना चाहता है लेकिन अल्टिमेटली ऐसी सिचुएशन है यहांपर तोगों को ऐसे पास्पोर्ट चाहिए जहां पे 160, 170, 180 देशों में उनको वीजा औराइवल मिले ताकि आने जाने की उनको वहाँ पर आजादी रहे अब यह तीन कैटेगरी चली गए यानि की सैमी स्क्रिड भी चले गए पड़े लिखे भी चले गए और जिनके पास बहुत पैसा है वो भी चले गए तो हमारे पास बाकी क्या बचता है यहां पर ना बताइए सरकार के दोरा प्रियास किये नी जाते आप सोचिए कि केनड़ा में भी 64,000 लोग चले गए 58,000 अस्टिलिया में चले गए इटली जैसे देश में अब ऐसे देशों में भारती जाके बस रहें जहां की आप तलपना नहीं कर सकते थे 8,800 न्यूजिलेंड में 12,000 इटली में 7,000 सिंगापूल में 6,690 जर्मनी के अंदर स्वीडन के अंदर जहां से हमारे केतन भाई भी अभी बात कर रहे है 3,754 व्यक्तियों ने स्वीडन की जो है वो अपनी ली है लेकिन एक इंपोर्टन चीज मैं कहना चाहूँगा यहां तक भारती हैं बाहर जाकर या तो पास्पोर्ट वदल लेते हैं अपना या पियर्शिप ले ले लेते हैं हाँ पर या फिर वर्क वीजा पर जैसे तैसे काम करते हैं अगर भारत अपने आपको दुनिया की छटी सबसे बड़ी एकॉनमी कहता है जी है छटी सबसे बड़ी एकॉनमी और उस पर गर्व करता है और उसके बास सारा भारत वीजा की लाइन में लगता है तो ये भारत के लिए सम्मान जनक इस्थिती नहीं है नमबर दो भारत के लिए सम्मान जनक इस्थिती तब होगी जब बाहर के लोग यूरप के लोग अमेरिका के लोग जब हिंदुस्तान में आएं और इंडियन से इंडिया गवर्मेंट से आके वर्क वीजा मांगे कि हमें यहां की पासपोर्ट चाहिए हमें यहां का वर्क वीजा चाहिए हमें इंडिया की पीर शिप चाहिए लेकिन इंडिया ना पीर शिप देता है ना वर्क वीजा देता है फिछले जहां पांच सालों म हमारे लाखों व्यक्ति बाहर चले गए पास्पोर्ट लेके और बाकी जो काम कर रहे हो अलग है आप सोचिए भारत ने कितने लोगों को नागरिकता दी ये मारवालों को आप सोचिए गार ये डेटा कभी चेक नहीं होते मेरे पास वो डेटा है सरफ पांच सालों में 5,220 विनेशी नागरिकों को भारत की नागरिका दी गई है और उस 5,220 के अंदर 4,552 लोग पाकिस्तान से आए हैं अच्छली वो हिंदू होंगे या कुछ मुस्लिम भी होगे अधनान सामी जैसे लोग भी हैं जिन्हों इंडिया में आके वो नागिक्ता लिए और कुछ लोग अफगानिस्तान से आए हैं कुछ अपने बंगलादेश से चोटे मुटे 2% आए हमें अगर वाइब्रेंट एक दो लुग पिंड़ेंगे उनको सम्मान नहीं देंगे उनके परिश्रम का प्रतिफल नहीं देंगे लेकिन यहां तो होता यह है कि जैसे मैंने चलिकलर की पोस्की आप्लाई करता है क्रेंब मायंड्सेट उपर से मतलु कि ओपर जा रहा होते हैं को नीचे खीच लो तो सर् करते हैं तो रिसर्च के लिए जिस्थी स्कार्ण की बात कि यह जो कि इस अब पीछे एक Mathematicians से मेरी बात हुई, इंदुस्तार में बड़े Mathematicians हैं, वो कहते हैं, अब मैं भी सोचना अमेरिका चलाया हूँ, क्योंकि इंडिया के अंदर Mathematics के लिए कोई सुधा ही नहीं है, कोई नौकरी नहीं है, मुझे Research की PhD करने की सुधा कोड़ी मिली थी, वो कि उसके बाद भ जाएगा है, ब्रिटन जाएगा, वहाँ जाके नौकरी करेगा, जब तक हम भार किये, अपने पैलों से सम्मान नहीं करेंगे, तब तक ये Migration चलता रहेगा, नंबर दो, Migration हमेशा वहाँ जाता है, जहां संसाधन होते हैं, जहां अफसर होते हैं, एकॉनमी का बड़ा साइ हैं, तो हमारे हैं लोग आएंगे, नौकरी भी करेंगे, अफसर भी लेंगे, रिसर्च भी करेंगे, पर हम वो करने को तयार नहीं है, बाकी ये फर्स समिशन मेरा इतना है, प्रवीन जी, बाकी सेकंड समिशन में आगा, तो मैं बात करूँगा, अगर आपके पास वक्त है ये वर हम से जूनने के लिए धन्यवाद, दिनेश ची, व्यास जी, दिनेश भाय जे वाद करी, ये बधा कान हो तो छे, वे बधा कान हो भी शे, ब्रेन ट्रेन एट ले शूँ, एक सवाल शे, कि ये योगनिर सो सित्ते रने शीना दाइका मा शब्द बदू प्रचलित बन ब्रेन ट्रेन शब्द ज ये पुता नी जात मिशे के ज़े, ब्रेन इतले मगज औने ड्रेन इतले वही जो, आ देश मां थी मगज इतले के ज्ञान बार वही जाए, तबने जानी ने नवाई लाक्षे, आस थी कितला कुर्षो प्यला, आ ब्रेन ड्रेन नी आपड ने नु रड़ी छे, येना करता आ साणा त्रन गणा वदारे किम्मत आ ब्रेन ड्रेन ना कारण ने बारते चुकुई अ ब्रेन ड्रेन छे, जे मानस मा तमें आजे एक मनस साओ अबण होए, पची एने बणाओ, पची एससे थाए, बार मुँ दोरों बणे येनना मा कईक समझ आव बढ़े येना अंदर वदारे ज्यान आवे, तो आजे प्रेन भाइ, we are in the era of knowledge, अने लिए टोफलरे कहा है, जे नाजे नाजे ब्रेन ड्रेन लेघ्ट नाजे विल बेदे पावर्वार मु दोरों दोरों फोरों आपी छे अड़िए, बार मुद दोरों आपी आपी छे, I am sorry to say, that despite the fact that simply 50% of engineering graduates and most of them are óas IITs go to civil services, yet civil services are the first to have the least consideration or respect for the technical people who are working under that. they suffer from some kind of prejudice neural kind of kenner, and they are dual kind of people so our respect is not respectable If you don't respect, you cannot give a hand-in-law you cannot give a sense, you cannot give money you cannot give advancements, you cannot give advancements तो यह स्वाबावित है जो बात कही के तनवाई ने कि जहाँ रिसोर्स है वहाँ लोग जाए नहीं और जो लोग यहाँ भी जो सबसे अच्छे हैं वो यहाँ नहीं रहेंगे क्यांकि आप उनको कम से कम रेकेज़िशन तो दो यहाँ वोड़ा नहीं रखंट नहीं रखंट कर दो लोग आप लुट्ट अक्राइब को कि जाएं प्रेकेज़िशन तो लुट मुट्ट लुट्र मुट्व ने कायो के अमुट जिग्या यहाँ फुर्सर्च इस्टिटूट्स तयमने मूख ओ तो बारू नलेज वोल कुरियन ने तया नाक है कि जा मशीनरी पन तू के लिए थी औने कशूद ना चाले इत वस गूड थिन पर गुज्रान थे कुरियन मेट रिभून दास्पटेल देर एंद दी एक्सपेरिमेंट कॉल्ड अमूल वस बार्ट अमेरिका थी आवे बार्ट सरकार इन्हें स्टाइफंड आपे अधे प्लेश्मेंट पड़ आपे अवे नथी वह दे सर बहुत सारी बात बहुत सारू उधारन आपके उन आजे अनफर्शुनेटली समय आजे थोड़ो टूंको शे पन आउधारन पन गनुबधु महत वनुझे के सारा वे मा जो टेलेंटन उप्योग थाई शके तो गनुबधु करी शक्किये केतन भाई जे व्याज साहिबे वाद करी बेथी त्रण मेंट जेतलों आपनी पास समय शे पन जे कारणों आपी आत्तामे पन दिनेश जी हे पन व्याज साहिबे पन छता आपन आपने हम कही है के बारत छोड़नारा शूं वतन थी दूर जेनारा बद्धा शुकी सम्रूद दोई शे ओपर चुनीटी मा टे तो जाई शे पन आपने तो गनाबदा उधारन जोया शे पन जे कोई पड़ मानस जे बाहर गया जे सो वरस पहरा गया जाप गुजराद में तो गाले काम मा शीन फूल छे जोख जे लोगो गया ते कसुल ही नहीं नहीं नता कया अबे हमाँ मैं करू के 140 कंट्री मा गुजराती जे पन थी एसी कंट्री मा शुती रिचेस्वेंन मिनिट दी। इनो को कसूल ही नता गया। अपर जे माइग्रेशन गणिये जे। जम्हें एक बहु व्यवस्तिते विचारवनी ज़रूर छे, सरकारे भी नीती बनानी ज़रूर छे, कि माइग्रेशन इतले, ब्रेइन ब्रेइन, तो ब्रेइन ब्रेइन छे, ये लोगों हिहार करता है, रावज च्पार छे, रावज जे लोगों इजे लोगों कसूल लिदावर गया, कि हमी सेकांड अने थर्ड जनरेशन अत्यार अमेरिका माजे, कमला एरीस चे कि बिजा कर फिटन गणा जेवा, अजारों लाखो एक्जाम्पल है, तो ये लोगों ये प्रगर्टी क इस सब्सक्तिक रहें सकें सब्सक्राइब में लिए yourself तो wala बीके F кабा चेंह सकें चेंहिम कुंथbirds सब्सक्राई युक झाते हीुदू युद्री में सब्सक्राइब रहें सब्सक्राइब। अवे जे साउती अगत्यरी वस्तु भारत माटे पोजीटिव चे है के आपके दुनिया माँ डेमोग्राफी जीवर्स माँ जाई रही चे दरेक कंटी माँ 23 स्टका माइगरन नी जरूरर पढ़ते है इतला रुसी सवनक भी प्राइमिस्ट बढ़ी सके दाबने तो तो आपने बारते है के स्यमिश्की रने खल्टी यह लोकों नए बार जवा माटे सुवीदा आपकी जोई है कारां के आपकी इकम नू मुटम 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 कारां यह सी बिलीयन डॉलर जे परण एक जमाना माटे बसो बिलीयन डॉलर तो यह जवादे हूँ जोई है जे बाइला अब अधी वस्तु आपने करिये तो आपने माटे बहुं मूटी ऑपर्चुनेटिव भी तसे जे चाहिना ने पर फाइदो थे रहे हो जे आपने पर फाइदो थे सके पर देमोग्राफिक डिविडेंड माँ आब अब अधी नहीं करिये तो देन इक विल बिकम देमोग्राफ पंडेया करिए बिजनेमों माटे थे सकता हो जे त्रहां केया पनायशा डियूदा करिवार ये सेमी स्किल्स केलने जवाद से अभाद है धनायशा केवि इसवाद से या अपरुटियों को भी धाकता है तो अभुं लाज ए लोगड पर पसकर बस हें जてखता हुग्रम्रेर तो आप पर ने फाइदों थासे, पर ने प्रहा प्रण कोई कि 2005 मां मेकेंजिक कहते हूं तू 200 बिलियन डाना उसे, आजना दिवस में हैसी बिलियन टोटाल आवे चे, 2003 मां आपने 300 बिलियन लाई सक्के, पर जो आप दी वस्तु करी सू तो अपने माठे बहुत मुठी तप आप परिस्तिती जो वधारे 9 वन से इना माठे जे खुटी रेवुचे करवानी जरूचे, इने शी बहुत ही मतलब माफी चाहता हूं आपके पास समय की कमी होने से मैं आपके पास नहीं आ रहा हूं लेकिन लेक्स टाइम डन मैं आपको ज्यादा बख्त दूंगा, अभी लेकिन जो भी चर्चा हुवी आपने भी जो सटी के साथ से पॉइंट्स रखे व्यास जी ने और केतन जी ने मतलब इस चर्चा को हर बार रहसा लगता कि ये चर्चा काफी ओर चल सकती है क्योंकि इतनी गंबीर चर्चा है इतना गंबीर मुद्दा है लेकिन आज हम यही पर रुखते हैं अगली बार मिलेंगे धन्यबाद व्यास जी दिनेश जी अने केतन जी धन्यबाद रियल लिबेट मा जोड़ाओं माटे आसाथे चर्चा महल बसातलूष नमस्कार